इस Education.Free में आपका स्वागत है। मैंने आपको पहले टेन OneWord Subsitution दिया था जो आपके आने वाले एग्जाम में हेल्पफुल होंगे। मैं फिर आपके लिए टेन OneWord Subsitution लाई हूँ जो, अ, मोस्टली एग्जाम में रिपीट होते हैं, तो देखते हैं। वन हु ड्रॉज और प्रोड्यूसेस मैप्स, इसका मतलब क्या होता है? वह जो मानचित्र बनाता है उसे क्या कहते हैं? कार्टोग्राफर कहते हैं। क्या? यानी कि मानचित्रकार। Okay, next, a strong and fast moving stream of water, इसका मतलब क्या होता है? पानी की एक मजबूत और तेज, अ, चलने वाली धारा को हम क्या कहते हैं? टोरेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? टोरेंट। धार भी कह सकते हैं, धारा, प्रवाह, मूसलाधार बारिश भी कह सकते हैं। Okay, next, one who can, ये कैन लिखा है, can use both hands efficiently, इसका मतलब क्या होता है? एम्बिडेक्स्ट्रियस होता है। क्या? एम्बिडेक्स्ट्रस, इस दो हाथी होता है, जो दोनों हाथों से लिखता है उसे क्या कहते हैं? दो, जो दोनों हाथों से लिख सकता है उसको एम्बिडेक्स्ट्रस कहते हैं। Next, the original inhabitants of a country, इसका मतलब क्या होता है? एबोरिजिनिस। एबोरिजिनिस का मतलब क्या होता है? मूल निवासी। किसी देश के मूल निवासी को क्या कहते हैं? एबोरिजिनिस कहते हैं। और जो दूसरे कंट्री में रहने चले जाते हैं उनको क्या कहते हैं? इमिग्रेंट्स कहते हैं। Okay, next, one who treats, ये ट्रीट्स लिखा है, ये टी है। Okay, one who treats skin disease, जो स्किन के डॉक्टर होते हैं उसको क्या कहते हैं? डर्माटोलॉजिस्ट कहते हैं। क्या? डर्माटोलॉजिस्ट, यानी कि त्वचा रोग विज्ञानी। Okay, next, an official pardon, pardon का मतलब क्या होता है? इन, इन ऑफिशियल पार्डन का मतलब ये होता है एमनेस्टी। एमनेस्टी का मतलब क्या होता है? जो सरकार द्वारा माफ़ी दी जाती है उसको क्या कहते हैं? एमनेस्टी कहते हैं। क्या कहते हैं? एमनेस्टी कहते हैं। Next, one who walks on foot, उसको क्या कहते हैं? जो पैदल चलने वाले को क्या कहते हैं? Pedestrian. That is very simple word, pedestrian. Next, something that catches fire easily, जो आसानी से आग पकड़ लेता है उसको क्या कहते हैं? इनफ्लेमेबल कहते हैं। इनफ्लेमेबल, शीघ्र जलने वाला। One who is difficult to please, जिसको मनाना मुश्किल हो उसको क्या कहते हैं? फेस्टिडियस कहते हैं, यानी कि नकचढ़ा। क्या? नकचढ़ा। Next, one who is, uh, indifferent to pleasure pain और पेन, जिसको ना कोई प्लेजर से, अ, फर्क है ना पेन से, उसको क्या स्टोइक कहते हैं। साहसी, अटल, बहादुर। आप इसको एडवेंचरस भी कह सकते हैं, बोल्ड भी कह सकते हैं। ओके।